नमस्कार, मैं हूं हरीश चावला और आप देख रहे हैं Samachar Express. आज कल रक्षाबंधन था, दो दिन लोगों ने छुट्टी मनाई। आज हम आपके सामने एक ऐसा कार्यक्रम सामने ला रहे हैं जिससे आपको एक प्रेरणा मिल सके, एक ऐसी प्रेरणा जिसे सबको जरूरत है उसे अपनाने की। प्रेरणा वो जो जिसे जिंदगी, किसी को जिंदगी मिल सके, प्रेरणा उसे बोलते हैं जिससे किसी की लाइफ बढ़ाई जा सके। प्रेरणा वो होती है जो किसी की जिंदगी बचा सके। आज एक आज हम एक ऐसे मुद्दे पर बैठे हैं, आपको भी आज चिंतन और मंथन करना चाहिए कि हम आज जो कार्यक्रम आपके सामने, यानी कि जिस चीज को लेकर आज हम आपके बीच डिस्कशन करने वाले हैं, वो आपकी जिंदगी का भी अहम हिस्सा है। हम आज बात करेंगे थैलीसीमिया पीड़ित बच्चों की और उन गंभीर मरीजों की जो हर साल थैलीसीमिया एक गंभीर बीमारी है उसकी चपेट में आ जाते हैं। पिछले चार पाँच महीनों से कोरोना जिस तरह से पूरे विश्व में खतरा बनकर मंडरा रहा है, उससे एक बार ऐसे लगा जैसे आज जिंदगी ठहर जाएगी, कल ऐसी जिंदगी नहीं आएगी। हफ्ते बीते, दो हफ्ते, महीना और कई महीने बीत गए, लेकिन कोरोना का साया अब भी लोगों पर एक खतरनाक खतरे की तरह मंडरा रहा है। आज भी भारत की स्थिति कुछ ठीक नहीं है। अगर आज की ताज़ा स्थिति की बात की जाए तो कोरोना अब भारत में बड़ी तेजी से बढ़ रहा है। शायद आज भी चौबीस पिछले 24 घंटों में बावन हजार से ज़्यादा मरीज आए हैं। लेकिन उस अगर कोरोना काल की बात करें, जब कोरोना काल से पहले जो हमारे करनाल में, हरियाणा के अलग अलग शहरों में, बल्कि हरियाणा ही नहीं बल्कि समूचे राज्यों में, पूरे देश में ऐसे ब्लड कैंप लगते थे जो ब्लड कैंप थैलीसीमिया पीड़ित बच्चों के लिए या उन गंभीर मरीजों के लिए लगाए जाते थे। वो थैलीसीमिया पीड़ित जो बच्चों के लिए जो ब्लड कैंप लगते थे, वो धीरे धीरे ब्लड कैंप जो है वो कम हो गए। कम क्या, लोग डरने लगे अस्पतालों में जाने से, कोरोना के नाम से भय खाने लगे कि ब्लड की अस्पतालों में जाएं कैसे। ऐसे में जहां सरकारी अस्पताल के डॉक्टर, चिकित्सक, नर्स, नगर निगम के सफाई कर्मचारी या दूसरे नगर पालिका के सफाई कर्मचारी या कुछ ऐसे लोग जो कोरोना पीड़ित मरीजों की मदद करने में जुटे थे, जिन्हें कोरोना योद्धा का नाम दिया गया था। आपको शायद याद भी याद भी होगा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिए भी जलवाए, थालियां तक बजवाई उनका एक मान सम्मान बढ़ाने के लिए, ताकि उनका हौसला बढ़ाया जा सके। लेकिन आप सोचिए कि अगर चार पाँच छः महीने इस तरह के ब्लड कैंप आयोजित ना हो तो थैलीसीमिया से पीड़ित बच्चों का क्या होगा? कभी आपने ये भी सोचा है?
आखिर उस सोच को आगे लेकर आया कौन? आज इस मुद्दे पर हम जिन लोगों की आपसे मुलाकात कराएंगे वो इस देश के असली हीरो हैं, क्योंकि उन्होंने थैलीसीमिया पीड़ित मरीजों की मदद की है। वैसे एक जानकारी के लिए मैं आपको बता देता हूं कि पूरे विश्व के अंदर एक लाख लोग, यानी कि जिनमें बच्चे और बड़े शामिल हैं, वो हर साल जन्म ले लेते हैं। हमारे देश भारत के अंदर यह संख्या करीब सात से आठ हजार के बीच है। हर साल सात से आठ हजार थैलीसीमिया पीड़ित मरीज हमारे देश में जन्म ले लेते हैं। और इसके अलावा आपको याद भी होगा कि हर आठ मई को जब गर्मी का महीना होता है उस समय पूरे विश्व के अंदर एक थैलीसीमिया डे मनाया जाता है, एक थैलीसीमिया पीड़ित बच्चों के लिए, लोगों को याद दिलाने के लिए कि आज थैलीसीमिया वर्ल्ड डे है और आपको अब सारा साल इस बात के लिए एक सोच रखनी होगी कि थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए हमने रक्त देना है। हालांकि आप ये भी जानते हैं कि एक व्यक्ति, एक युवा जब एक बार रक्त देता है तो वो तीन महीने उसको सब्र करना पड़ता है। लेकिन जिनकी मैं आज बात करूंगा उनकी सोच कुछ ऐसी थी कि तीन महीने फटाफट बीते और फिर हम दोबारा से वो रक्तदान करें। पूरे विश्व के अंदर 3.4 परसेंट की आबादी कोरोना पीड़ितों से है। तो आइए आज हम इस कोरोना, इस थैलीसीमिया जो पीड़ितों के लिए जो हमने आज ये कार्यक्रम रखा है स्पेशल तौर पर आपके लिए, एक आपको प्रेरणा देने के लिए, एक आपको इसलिए कि आप भी उन बच्चों के लिए सोचिए जो छोटी उम्र में जिन जो थैलीसीमिया पीड़ित जन्म तो ले लेते हैं लेकिन शायद वो थोड़ी जिंदगी जी पाते हैं, लेकिन जो भी जिंदगी जीते हैं हर महीने, हर 20 दिन के बाद, हर 25 दिन के बाद उनको ब्लड देने की जरूरत होती है। आखिर वो ब्लड देगा कौन? अब कई लोग ऐसे होते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते कि वो ब्लड खरीद सकें। ऐसे में जो रक्तदान करने वाले जो महादानी हैं वो आगे आते हैं। अब मैं बात करूंगा कोरोना काल की। जब कोरोना काल का खतरा पूरे विश्व में मंडराया, हमारे देश भी, हमारा देश भी उसमें शामिल था। उस वक्त किसी ने नहीं सोचा कि थैलीसीमिया पीड़ित बच्चों के लिए क्या करना चाहिए, वो ब्लड का इंतजाम कैसे करेंगे। अब उन्होंने पैसे देकर किया होगा इंतजाम, या किस तरह से उन्होंने एक रक्त की भीख मांगी होगी लोगों से, किस तरह से उन्होंने जिंदगी बचाई होगी, क्या पता थैलीसीमिया कितनों को लील लील गया होगा, उसके आंकड़े तो फिलहाल हमारे पास नहीं हैं। लेकिन जिन युवकों ने ऐसी सोच रखी कि कोरोना काल के अंदर थैलीसीमिया पीड़ित पीड़ित मरीजों का क्या होगा, वो एक सकारात्मक सोच लेकर चले। वो कोरोना से नहीं डरे, वो अस्पताल जाने से नहीं डरे। उन्होंने एक टीम को संगठित किया, सैकड़ों युवाओं को साथ जोड़ा। आप हैरान होंगे कि जो लोग आज हमारे स्टूडियो में बैठे हैं वो कितनी इस कोरोना काल के अंदर कितने थैली थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए कितने ब्लड कैंप लगा चुके हैं वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन फिलहाल पंकज गाबा जी आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। आप इनको जानते होंगे, एक राजनीतिक पृष्ठभूमि से जुड़े हुए हैं। <clears throat> इनके पिताजी भी एक बहुत बड़े राजनीतिक करनाल के रहने वाले हैं। तो पंकज गाबा जी, आपका Samachar Express में आपका स्वागत है। दूसरी मेरी इस तरफ बैठे हैं धीरज गांधी जी, ये बेसिकली इंद्री के रहने वाले हैं। ये भी पंकज गाबा की इस टीम के साथ जुड़े। लेकिन सबसे बड़ी बात कि ना कोई संगठन, ना कोई बैनर, ना कोई सपोर्ट, बस युवाओं को इकट्ठा किया और चल पड़े अकेले थैलीसीमिया पीड़ित मरीजों की मदद करने के लिए। पीयूष जी हैं हमारे स्टूडियो के अंदर, ये भी करनाल के रहने वाले हैं। और सोनू शर्मा जी हैं, ये भी थैलीसीमी पीड़ित थैलीसीमिया से पीड़ित बच्चों और दूसरे जो लोग इससे गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं उनकी काफ़ी मदद कर चुके हैं। तो पंकज गाबा जी, धीरज जी, सोनू जी, पीयूष जी, आपका सबका आपका Samachar Express के स्टूडियो में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम में आपने एक बहुत बड़ा अभियान चलाया कोरोना काल के अंदर, जब लोग डर कर अपने घरों में थे, कोई बाहर निकलने को तैयार नहीं था, सरकार की सख्त गाइडलाइन थी, उन सबके बावजूद भी आपने इतने युवाओं को साथ जोड़ा और आपने इतनी मदद की। पंकज जी, सबसे पहला ख्याल, कोरोना काल में आपको डर नहीं लगा कि आप इतने युवाओं को आप लेके जाओगे? कैसे आपके मन में ख्याल आया कि थैलीसीमिया पीड़ित बच्चों की आपने मदद करनी?
ड्यूरिंग लॉकडाउन में जब प्रॉपर लॉकडाउन था इस उससे पहले मैं तो घर में बैठे बंदा न्यूज़ वगैरह देखता रहता था, न्यूज़ चैनल चलते थे, तो उसमें सरकार की तरफ से एक आदेश आया, ब्लड डोनेशन को लेकर एसेंशियल सर्विसेज में रखा गया और इसको एज अ प्रेस वार्ता भी हुई इसके ऊपर भी, इसको एसेंशियल सर्विस में रखा जाए और इसके भी काफ़ी ज़रूरत है क्योंकि लॉकडाउन के से और कोरोना के डर से लोग नहीं बाहर निकल रहे थे।
जी, हम्म।
तो जिनको ब्लड की ज़रूरत थी, जैसे थैलीसीमिया पेशेंट्स होते हैं, उनको हर महीने में दो बार ब्लड चाहिए होता है, maximum twenty days otherwise fifteen days में उनको एक बार ब्लड चाहिए होता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसी दौरान एक मन में सोच आई, तो मैंने डॉक्टर संजय वर्मा है हमारे करनाल में, डॉक्टर आरबीटीओ है, तो उनसे मेरा संपर्क किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने उनको कहा भी डॉक्टर साहब हम भी इसमें योगदान करना चाहते हैं।
हम्म।
तो डॉक्टर साहब ने कहा मोस्ट वेलकम, हमें बहुत ज़रूरत है इस टाइम, इस समय में, तो आप आइए।
हम्म। हम्म।
तो मैंने अपना एक टीम बनाई, हमने पहले पंद्रह बीस बंदों की, क्योंकि सोशल डिस्टेंस भी ध्यान रखना था उस टाइम, उस टाइम के आप भी सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना है।
हम्म। हम्म।
तो हमने बीस एक बंदों का बात की मैंने अभी ऐसे ऐसे ब्लड डोनेट करना है। तो हमें उस टाइम नहीं मेरे को पता था थैलीसीमिया क्या है क्या नहीं।
हम्म। हम्म।
तो हम तो सिंपल जस्ट ऐसा वैसे ही कैंप लगाया एक, हम 25 बंदे गए, 25 लड़कों ने हमने डोनेट किया।
हम्म। हम्म।
दैट उस समय मैंने एक वहाँ थैलीसीमिया बच्चे देखे जिनके हाथ में कैनुला था, कैनुला परमानेंट परमानेंट लगा रहता है उनके, और छोटे छोटे उनका हेमोग्लोबिन ही नहीं बनता।
हम्म। लगा हुआ था। ठीक है। करनाल की बात कर रहे हैं आप?
करनाल की बात कर रहा हूँ मैं।
जी।
तो मैंने तब मेरे मन में विचार आया यार इनके लिए हम कर रहे हैं।
हम्म।
तो उस टाइम मतलब कि रोना आ गया था मुझे उनको देख के।
हम्म।
भाई मैं कहा, फिर मैंने उस टाइम मन में ठान लिया था, मैं कहा जितना मेरे मेरे से हो पाएगा उससे ज़्यादा अधिक इनके लिए मैं करूँगा।
हम्म।
तो वही बात थी, अकेला चला था कारवां बनता गया।
हम्म।
तो कहाँ एक कैंप लगाने की सोची थी, आज कहाँ तीस कैंप लगा चुके हम। और तीस कैंप के छोटे छोटे कैंपों के माध्यम से हम 900 से ऊपर यूथ हमारा इस मुहिम में ब्लड डोनेट कर चुका है, इस सौभाग्य कार्य का हिस्सा बन चुका है।
हम्म। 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 हम्म।
तो यही सोच आई थी मन में, तो इसी के चलते।
गाबा जी, आपने कोई इसके लिए कोई संगठन बनाया था या कोई आ, कोई बैनर आपको कोई पीछे से आपको कोई सपोर्ट, आपने कोई मंच ऐसा तैयार किया हो जिसमें कोई युवाओं को जोड़ सके?
नहीं, ऐसा ऐसा एक्चुअल में ये ऐसा टाइम नहीं है कि इसमें एक राजनीति की जाए या मेरा कोई ऐसा संगठन नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इंडिविजुअल चला था और अपने दोस्तों का साथ, युवाओं का जितनी मेरी टीम है और जितना मेरा संपर्क है, तो सभी साथ जुड़ते गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ी बात मैं उनको दिल से सैल्यूट करना चाहता हूँ जिन रक्तवीरों ने बिना डरे इस कोरोना महामारी में आकर अपना रक्तदान किया, मैं उनको वाकई ही सौभाग्यशाली समझता हूँ, क्योंकि उनकी किया हुआ रक्तदान कईयों की जानें बची होंगी उसमें।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं उनको वाकई ही दिल से सैल्यूट करना चाहता हूँ जो, हाँ, जो अपने बिना डरे आकर उन्होंने अपना रक्तदान किया, नहीं तो कोरोना की वजह से नहीं निकल पा रहे थे।
करना चाहिए, सैल्यूट करना चाहिए। हम्म।
और दूसरी बात, कोरोना की वजह से हॉस्पिटल में आना तो वो तो सबसे बड़ी बात थी, डर था, तो
डर डर था मन के अंदर, और वो भी तब जब कोरोना के पेशेंट भर्ती हो रहे थे।
भर्ती हो रहे थे।
हम्म।
तो उस टाइम तो ऐसा था, मतलब कि उस टाइम तो प्रॉपर लॉकडाउन था। और एक और चीज़ थी चावला जी, मैं जो आपसे आपको बताना चाहता हूँ, उस टाइम पासिस बनाए गए थे, गवर्नमेंट इसको पास अलाउड करती थी, सो that भी चौक पे जैसे चेकिंग होती थी, कोई घर से बाहर नहीं निकल सकता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने क्या किया था, पास पासिस थे, एसेंशियल सर्विस में था ब्लड डोनेशन का, हम अपनी गाड़ी यूज़ करते थे।
हम्म। हम्म।
इवन कि हमने गवर्नमेंट की तरफ से भी हमें व्हीकल प्रोवाइड हुआ था, हमने वो व्हीकल नहीं यूज़ किया, हमने अपना व्हीकल यूज़ किया।
हम्म। हम्म।
घर जाना उनको, ब्लड डोनर से, उनको घर से लेना, ब्लड डोनेट कराना, उनको वापस छोड़ के आना।
हम्म। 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 हम्म।
और कई जो अपनी व्हीकल्स पे आ, आ सकते तो अपनी व्हीकल्स पे भी आए।
अच्छा, तो आपने जो आपके साथ जो 900 लोग जुड़े, 900 युवा जो आपने टीम, ये कैसे आपने वन बाय वन जोड़े या कैसे आपने इनको प्रेरित किया कि आज आपने ब्लड डोनेट करना है और कल आपने करना है, कैसे?
एक्चुअल में आ, मैं शुरू से ही यूथ की राजनीति भी करता आया हूँ, टू थाउज़ेंड टेन से मैं एन एस में था, उसके बाद मैं यूथ कांग्रेस का भी रहा, तो मेरा काफ़ी यूथ में काफ़ी सर्कल है।
हम्म। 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 हम्म।
और हमने शुरू से ही राजनीति कम और सामाजिक कार्य ज़्यादा किए हैं, चाहे वो ऐसे ही कैंसर पेशेंट थी आप, जब आप ही ने मेरे को वो प्रेरित किया था उसके मदद करने के लिए, बच्ची के लिए, कैंसर पेशेंट की हमने मदद की थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे ही उत्तराखंड जैसे बाढ़ उसमें मैं ढाई सौ से ऊपर फ्री मेडिकल कैंप भी लगा चुका हूँ, जहाँ की स्लम एरिया में जहाँ लोग वाकई ही जो सौ दो सौ रुपये की पर्ची नहीं कटवा सकते।
हम्म।
तो मैं एक विर्क हॉस्पिटल की विर्क हॉस्पिटल को भी मैं सैल्यूट करना चाहूँगा, जिन्होंने 250 कैंप्स अपने डॉक्टर्स और मेडिसिन तक फ्री दी उन्होंने।
दो सौ पचास कैंप।
250 कैंप से ऊपर मैं लगा चुका हूँ फ्री मेडिकल कैंप, और वो भी स्लम एरियाज में, बल्कि जहाँ लोग बस्तियों में जहाँ लोग दो सौ रुपये नहीं कर सकते पर्ची कटवाने के, तो वहाँ ऐसे ऐसे हमने सामाजिक कार्य किए।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसी को देखते हुए मेरे साथ काफ़ी युवा जुड़े, तो उसी की उसी का परिणाम मेरे को निकल के ये सामने आया कि मैं जिसको भी करता था मैं फ़ोन, तो किसी ने ना नहीं की। बेशक उसको कई कई तो ऐसे भी आए उसमें घर में अपना झूठ बहाना मार के भी मैं, क्योंकि घर के भी नहीं उनको अलाउ करते थे भी आप जाके वहाँ, हाँ तो कई भी, हाँ तो मैं उनको भी, भी उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने घर में झूठ बोल कर आए और बच, उन, उन बच्चों के लिए आके उन्होंने ब्लड डोनेट किया।
हम्म। कि रक्तदान रक्तदान कीजिए करो, वो भी कोरोना समय में। पंकज जी, सबसे इसमें बड़ी बात थी कि पूरे देश के लोग अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए कई तरह की चीज़ों का सेवन कर रहे थे, जैसे जो आयुर्वेद में है या अच्छा खान पान था, जैसे घर में कहते हैं ना बना हुआ जो खाना होता है वो लिया जा रहा था कि, कि हमारी इम्यूनिटी बढ़े, कि कोरोना का वायरस हमारे पे अटैक ना कर पाए।
हम्म हम्म हम्म।
उस अटैक के अंदर आप आपके आपकी जो टीम के जो सदस्य थे युवाओं ने वो एक रक्तदान दे दिया, जिससे नेचुरली सी बात है थोड़ी देर के लिए इम्यूनिटी कम हुई होगी कुछ दिनों के लिए।
ना ना मैं आपको ये ये आपको क्लियर करना चाहता हूँ बात।
जी हाँ, क्लियर।
अभी जितने भी दर्शक देख रहे हैं मैं उनको भी एक क्लियर कर देना चाहता हूँ।
हम्म।
अगर ब्लड देने से इम्यूनिटी आपकी कम नहीं, इम्यूनिटी स्ट्रोंग होती है, क्योंकि आपका नया ब्लड बनेगा, नए ब्लड सेल्स आएंगे, तो उससे आपकी इम्यूनिटी कम नहीं, इम्यूनिटी स्ट्रोंग होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जितने रोगों से लड़ने की क्षमता और ज़्यादा बढ़ेगी।
हम्म।
तो बल्कि ये तो डोनेट करना चाहिए। इसके साथ साथ आपकी कई और बीमारियां भी दूर होती हैं।
हम्म।
एक से दो परसेंट कैंसर भी कम होता है, और प्लस yes yes heart disease भी कम होते हैं, कई बीमारी होती हैं और इम्यूनिटी स्ट्रोंग होती है।
हम्म। कई तरह की बीमारी निकल जाती। हम्म। हम्म। अच्छा पंकज जी, वैसे आपको नॉलेज होगी क्योंकि आपने थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए जो ये जो रक्तदान एक अभियान चला रखा है, आ, हमारे करनाल में मैं आपसे जानना चाहूंगा, मेरे पास आ, देश और विश्व की जानकारी है जो मैंने सबसे पहले अपने दर्शकों को बताई थी। करनाल के अंदर कितने थैलीसीमिया पीड़ित होंगे मरीज?
सौ के अराउंड है और सौ के अराउंड है, अस्सी और सौ के बीच में है। इसमें से मैं, हाँ, इसमें बच्चियाँ भी ज़्यादा है, तो इसमें मैं दो डेथ्स भी हो चुकी हैं इस ड्यूरिंग कोरोना में।
बच्चियां, बच्चे ज्यादा हैं? हाँ। इन इन
हाँ, करनाल की थे वो, ब्लड ना मिलने की वजह से नहीं, उनका एक्चुअल में वो दिल्ली या चंडीगढ़ ना जाने की वजह भी थी उसके पीछे, क्योंकि थोड़ी सी फैसिलिटीज़ यहाँ थैलीसीमिया के लिए नहीं है।
ब्लड ना मिलने की वजह से। हम्म। हम्म। अच्छा।
तो फिल्टर्स वगैरह चाहिए होते हैं और कुछ और कई चीज़ें हैं जो यहाँ पर नहीं है, वो सिर्फ प्रोवाइड होती है दिल्ली या चंडीगढ़।
हम्म। हम्म।
और थैलीसीमिया पेशेंट्स का एक तो इलाज जो बोन मैरो इसका एक इलाज होता है, मेरे को इतनी डीपली नॉलेज नहीं है।
सबसे महंगा है वो मैं बता दूंगा आपको,
हाँ एक्चुअली मेरे को इतनी डीपली नॉलेज नहीं है। मैंने जब से कैंप लगाना शुरू किया तो मेरे मन में एक ही था भी खून की वजह से किसी की जान ना जाए, तो मेरे को इतना डीपली नहीं पता था।
जानना चाहिए।
तो मेरे को अब जैसे धीरे धीरे एक हमारे सचदेवा जी हैं, वो इसी थैलीसीमिया बच्चों के लिए काफ़ी काम करते हैं, तो उन्होंने मेरे को एक बार बताया था भी फिल्टर वगैरह के भी यहाँ प्रोवाइड नहीं हो रहा, तो कोशिश करेंगे अगर हम उस वहाँ तक भी जा पाएँ।
हम्म। अभी ये कैंप आपके सारे करनाल में लगे हैं?
हाँ जी, एक कैंप करनाल में लगे हैं और इसमें से 26 कैंप हमारे सिविल हॉस्पिटल में लगे हैं। चार कैंप चार कैंप अलग अलग जगह पे लगे हैं।
करनाल।
जैसे सहयोग दिया था एक बार लग्जरी राइड ने, वहाँ के पूरे स्टाफ ने दिया ब्लड, हमने वहीं लगाया।
हम्म। हम्म।
और दूसरी बात, एक विर्क हॉस्पिटल में भी हमारा लगाया कैंप, जहाँ उनके पूरे स्टाफ ने दिया।
हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ी बात मैं डॉक्टर साहब का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उनका डॉक्टर विर्क, डॉक्टर बलबीर विर्क का, क्योंकि उनका अपना ब्लड बैंक होते हुए उन्होंने सारा ब्लड डोनेट सिविल हॉस्पिटल में किया।
डॉक्टर विर्क साहब का। हम्म। हम्म।
ये भी बहुत बड़ी बात है, ये भी एक तरह का इतिहास है। अभी अपना ब्लड बैंक होते हुए सरकारी सरकारी हॉस्पिटल की टीम आई और सारा ब्लड उन्होंने वहाँ डोनेट किया।
पंकज जी को बीच में रोकूंगा, एक नई एक नई इन्होंने बात जानकारी दी आ, कि विर्क अस्पताल सारे जानते हैं कि करनाल में है और डॉक्टर बलबीर विर्क जी आ, उसे संचालित करते हैं। अब तो बहुत बड़े डॉक्टरों की टीम है और बहुत बड़ा अस्पताल बना लिया डॉक्टर बलबीर जी ने। लेकिन मजे की बात यह है कि अपने ही अस्पताल के अंदर जिसके एक ब्लड बैंक हो, जिसको चौबीसों घंटे ब्लड की जरूरत पड़ी हो, और वो पंकज गाबा जी के कहने पर अगर थैलीसीमिया पीड़ित बच्चों के लिए अगर उनका ही स्टाफ सारा, कितना बताया आपने उनका,
उनका उस टाइम तो हुआ था सिक्सटी से अबव डोनेट किया था उन्होंने, और उन्होंने ये भी कहा उन्होंने।
चलो पचास साठ लोग यदि उनके अस्पताल के ही अगर वो ब्लड दे रहे हैं थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए, और ये जानते हुए कि ये जो ब्लड हमारे जो जो कर्मी, जो अस्पताल के कर्मचारी हैं, जो थैलीसीमिया पीड़ित पीड़ित बच्चों के लिए दे रहे हैं, और ये ब्लड सरकारी अस्पताल में जाएगा, तो काबिल तारीफ है डॉक्टर विर्क जी। अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो मैं भी आपको सैल्यूट करूंगा इस नेक काम के लिए। बहुत बढ़िया आपने काम किया और आपने ये नहीं देखा कि मेरे अस्पताल में रक्त की कमी हो जाएगी, और आपने थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए एक सरकारी बैंक में जाने वाला आपने रक्त कर, आप भी इसके बधाई के पात्र हैं। पंकज जी, इसके डॉक्टर बलबीर विर्क के अलावा कोई ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने आपकी मदद की है इसमें?
हाँ, एक धीरज जी बैठे हैं, तो धीरज जी ने भी एक बार
जी। धीरज जी से मैं बात करूंगा, जो कुछ आपके साथ जो करनाल के जिन्होंने आपको बैक से सपोर्ट किया हो कि हम आपके आ, कुछ युवा साथी जिन्होंने टीम आपको दी हो, कुछ युवाओं को साथ जोड़ा हो, आ, कुछ जैसे आप फिल्टर की बात कर रहे थे, सामान वगैरह नहीं है, कई बार सरकारी अस्पतालों में पूरी आपने बताया भी फैसिलिटीज नहीं है, कुछ उसमें भी आपको सहयोग किया, कुछ ऐसे लोग भी थे?
हम्म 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 मैं वही एक सोनू जी भी बैठे हैं, पीयूष जी भी, ये मेरे से मेरे पहले कैंप से मेरे साथ हैं।
हम्म।
इन्होंने मेरा पूरा भरपूर साथ दिया हर जगह पर।
हम्म।
और अब जैसे तीसवा कैंप हमारा बीबीपुर जटान में गांव में लगा, इंद्री में, अभी तीन चार दिन पहले की बात है।
इंद्री में। ब्लड ब्लड कैंप।
हाँ जी, यस तो वहाँ भी पैंसठ यूनिट के करीब वहाँ भी उन्होंने लोगों ने डोनेट किया।
जी। हम्म।
तो मैं यही है अभी एक बार ना इसकी जागरूकता काफ़ी जरूरी है।
हम्म, बिल्कुल।
लोग अभी भी लोग जागरूक तो हो रहे हैं, लेकिन अभी भी कुछ लोग डरते हैं ब्लड देने से, तो वो जागरूकता बड़ी जरूरी है।
हम्म।
कई कंट्रीज में तो अपने आप बंदा तीन महीने बाद अपने आप जाता है ब्लड देने, डोनेट करने।
हम्म।
तो मेरी यही अपील
यहाँ तो पंकज जी कहावत है कि ये आपका, कई बार आपने एक लोकोक्ति भी सुनी होगी, ये आपका खून चूस लेगा, ये लोग तो खून चूस लेते हैं। देखिए जहां ये खून चूसने वाली बात है, लेकिन ये जो रक्तदान वाली बात जो आती है ना जी, जैसे पंकज गाबा जी ने बताया कि फॉरेन कंट्री के अंदर की विदेशों में, हमारे देश से बाहर कुछ जो लोग जो ब्लड दे देते हैं वो ऑटोमेटिकली यानी कि अपने आप तीन महीने के बाद वो अपना रक्तदान कराते हैं सरकारी कॉलेज में। पंकज जी, आपसे एक थोड़ी सी बात मैंने की, आपसे जानकारी ली है, लेकिन जो आप अपनी जो साथी हैं जो जिन्होंने ब्लड दिया वो आज हमारे स्टूडियो में है, मैं धीरे धीरे पहले उनसे भी बात करूंगा, फिर आपके पास भी आऊंगा। तो वो हाँ, आप पहले बताइए, पहले आप।
एक और चीज मैं छोटी सी एक और थी चीज आ, कहीं भी अगर आप, मैं इसमें वो नहीं डिनाई नहीं करना चाहूंगा, अभी किसी की कमी नहीं मैं बोल रहा इसमें।
जी, हम्म।
जैसे अदर बैंक्स में क्या होता है, ब्लड बैंक्स में आपको एक्स्ट्रा एक डोनर देना पड़ता है। अगर आपने वहां से ब्लड लेना है तो आपको एक ब्लड डोनर आपको साथ लेके जाना पड़ेगा। लेकिन यहाँ सरकारी अस्पताल में ऐसा कुछ नहीं था। हमने पहले पूछा उनसे भी अगर अगर हम यहाँ डोनेट करवाते हैं तो उन्होंने कहा कोई ऐसा वो नहीं है, कोई ऐसी शर्त नहीं है, अगर कोई मर्जी से बंदा लाए तो ठीक है, नहीं तो हमारा कोई ऐसी शर्त नहीं है, भी वो नहीं है। दूसरी बात, अगर वहाँ थैलीसीमिया से पीड़ित बच्चा वहाँ एडमिट है तो उसको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा, जो कि विदाउट टेस्टिंग फीस होती है, जो सरकारी फीस भी है वो एक हजार पचास है, बट वो भी नहीं ली जाएगी उनसे, तो वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट था। और इस इससे अदर डिस्ट्रिक्ट भी यहाँ पर ब्लड जो थैलीसीमिया से पीड़ित थे, अदर डिस्ट्रिक्ट भी जैसे पानीपत है, कुरुक्षेत्र, यमुनानगर के लोग भी, बच्चे भी यहाँ आए ब्लड, क्योंकि यहाँ उनको पता था भरपूर मात्रा में ब्लड मिल रहा है। अदर स्टेट से भी आए, मैंने वहाँ कई देखे, सहारनपुर से भी थे और कहीं और से भी, जैसे दूर दूर से सिरसा से आए हुए थे ब्लड लेने, क्योंकि यहाँ ब्लड, यहाँ करनाल के मैं वो, वही बात सच्ची है, वाकई ही राजा दान नगर,
दानवीर राजा करण की नगरी, दानवीर करण की नगरी, बहुत बड़ा इतिहास जुड़ा हुआ है कि उन्होंने भगवान श्री कृष्ण जी को अपने सोने के दांत जो है वो दे दी थी।
करण की नगरी, बिल्कुल।
ये जानते हुए भी कि आ, उनका असर क्या होने वाला है बहुत बड़ी बात है। कर्ण कर्ण धरती जो कर्ण करनाल के लोग हैं ये परवाह नहीं करते बहुत बड़े दानवीर हैं। आ, तो मैं बात आप आपसे थोड़ी देर में बात करूंगा क्योंकि आपकी टीम के जो आपकी हालांकि आपके ना तो कोई संगठन है ना कोई आपने बैनर का आपने कोई बैनर लगाया बस आप अकेले अपने साथियों के साथ निकले। धीरज गांधी जी आज इंद्री से आए हुए हमारे स्टूडियो में Samachar Express के स्टूडियो में धीरज जी का बहुत स्वागत करता हूं। धीर धीरज जी आ, कितनी एज होगी आपकी?
नमस्कार जी। मेरी थर्टी टू।
बत्तीस साल के हैं। तो पहली बार आपने रक्तदान कब किया?
मैंने पहली बार अठारह साल की उम्र में रक्तदान किया था सबसे पहली बार।
थोड़ा जोर से बोलिएगा। अठारह साल की उम्र में रक्तदान किया।
हाँ जी, अठारह साल की उम्र में।
तो पंकज गाबा जी के साथ कब से जुड़े हुए हैं?
पंकज गाबा जी के साथ मैं जैसे ही ये लॉकडाउन में करनाल आया मैं यहाँ पे तो मैंने पंकज गाबा जी को देखा, इनके कैंप को देखा, तो मुझे भी एक प्रेरणा सी मिली भी इतने कोरोना की एक स्टेज पे एक इंसान लगातार थैलेसीमिया पेशेंट के लिए ब्लड को अरेंज करा रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो मैं इनके संपर्क में आया, तो फिर मैं इनसे प्रेरित हो के एक कैंप मैंने इनके लिए आ, सिविल हॉस्पिटल में लगवाया इनके लिए, जिसमें आ, मेरे सारे स्टाफ ने और मेरी वाइफ ज्योति जो डायरेक्टर है इमिग्रेशन गुरुज़ की, उन्होंने आगे बढ़कर वहाँ पे ये सारा कैंप को मैनेज करा और उन्होंने ब्लड डोनेट करा।
हम्म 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 हम्म
और इसके साथ मेरी जो भाभी हैं, मेरे ब्रदर की वाइफ, उन्होंने भी उस टाइम पे ब्लड को डोनेट करा था वहाँ।
हम्म हम्म। अच्छा, दूसरा सवाल मेरा आपसे है कि आपके फैमिली में जो सिर्फ आपने रक्तदान किया है या किसी और ने भी किया है?
नहीं, मेरी फैमिली में सभी ने, अगर मैं अपनी फैमिली की बैकग्राउंड की बात करूं, वो हमेशा इन कार्यों के लिए आगे आते रहे हैं, क्योंकि हमारे खुद के परिवार में मेरे मामा जी के बेटे को यही प्रॉब्लम थी, थैलेसीमिया की ही।
हम्म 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 हम्म। क्या नाम था उनका?
उनका केशव गुलाटी, वो कुलदीप गुलाटी जी के बेटे जो तरावड़ी व्यापार मंडल के इस टाइम चेयरमैन हैं, तो उनको यही प्रॉब्लम थी।
ठीक। हम्म हम्म
तो उन्होंने अपना आ, इसके लिए आपको तो पता ही होगा चावला जी, आपने उस टाइम पे प्रधानमंत्री कोष से उनके लिए फंड अरेंज कराया, सारा कुछ पता ही।
हम्म हम्म हम्म
हम वेल्लोर गए, सीएमसी हॉस्पिटल से उनका अरेंज सब कुछ इलाज हुआ।
हम्म।
तो हम तो शुरू हम हमारा बैकग्राउंड ही ऐसा है कि हम इन चीज़ों के लिए हमेशा आगे रहते रहे, हमें कोई प्रेरणा मिलती रहती है और हम इन चीज़ों के लिए आगे आते रहते हैं।
तो कितनी बार रक्तदान कर चुके हैं आप?
Approximately twenty times.
Twenty time. तो आपने अभी बताया कि मेरी वाइफ ने भी किया, वो कितनी बार कर चुके हैं?
हाँ जी, वो उनका सबसे पहले, जैसे वो पहले पंजाब से बिलोंग करते थे, तो जैसे ही यहाँ पे आए तो सबसे पहले उन्होंने इसी कैंप में ही सबसे पहले ब्लड डोनेट करा था।
हम्म। हाँ, तो वो कि,
अरेंज भी उन्होंने करा था और ब्लड भी डोनेट उन्होंने करा था।
अच्छी बात है, वो महिला को भी हम सैल्यूट करते हैं।
इनकी पत्नी को, हालांकि वो उन, उन्हें उन्हें हम आज बुलाया हुआ था, लेकिन वो किन्हीं कारणों से आ नहीं पाई। अगली बार जब थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए जब भी कभी बात करेंगे तो उनको जरूर इस हमारे स्टूडियो में आमंत्रित करेंगे। तो धीरज जी, कोई ऐसा कोई आपने कोई वाक्य घटित हुआ था कि आपको ऐसे लगा कि नहीं मुझे भी कोई रक्तदान करना है थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए?
नहीं, देखो जो परिवार खुद इन चीज़ों से निकला हो ना, तो वो इन चीज़ों को कभी भी अवॉइड नहीं कर सकता।
हम्म। हम्म।
वो उन प्रॉब्लम को जानता है कि पंद्रह दिन में एक बार जाके ब्लड चढ़ाना है, जाना खुद वहाँ पे ब्लड को अरेंज करना, कई बार वो वाला ब्लड ग्रुप ना होना, वो फिल्ट्रेशन ना होना, फिर दिल्ली जाना, फिर ब्लड उनको चढ़ना, फिर दो दिन का होना, फिर उनको रेस्ट दिलाना, क्योंकि थैलेसीमिया बच्चों को अगर ब्लड चढ़ता है तो उनको बाद उसके बाद फीवर हो जाता है, तो उसके लिए उनका भी प्रिकॉशंस उनको देनी पड़ती है, उनका ध्यान रखना पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म बिल्कुल।
तो इन सारी प्रॉब्लम्स को देखते हुए हमें एक प्रेरणा मिली भी जितना हो सके तो लोगों के लिए ब्लड डोनेट जरूर करें।
हम्म। जरूर करना चाहिए।
और मेरे फादर साहब लास्ट ईयर ही सुरेश कुमार गांधी जी, उन हाँ जी, उनका अक्टूबर में देहांत हुआ था, तो वो भी जाते जाते भी अपनी आइज़ डोनेट करके गए थे, ठीक है।
आपके आपके पिताजी का क्या नाम था? श्रेष्ठ गांधी जी, ठीक। हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमारा हाँ जी, वो जाते जाते मुझे कह के गए थे कि बेटा जो मेरे से हो चुका हो सका मैंने किया, मैं तुझे एक जरूर सीख दूंगा कि इस दुनिया में आके जितना लोगों का भला कर सकता है ना, उतना लोगों का भला जरूर करे।
उन्होंने भी कुछ कहा था आपसे? हम्म। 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 अच्छी सोच है कि अपने शरीर से रक्त निकाल के ये सोच पैदा करनी कि नहीं दूसरों का भला करना। और सबसे बड़ी बात इन्होंने बताई कि मेरे पिताजी सुरेश गांधी जी जो स्वर्ग स्वर्ग सिधार गए, उन्होंने भी मेरे से जाने से पहले ये कहा था कि आदमी उस कर्म का नहीं है, यानी कि किसी कर्म का नहीं बोलते, एक, एक कहावत है छोटी सी, भाई तू किसी काम का नहीं है अगर तू किसी के काम नहीं आया, ऐसे ही बोला जाता है। आप कोई ग्रंथ उठा लीजिए, कोई भी किसी भी संत या शिक्षाविद से बात सुन लीजिए, तो वो एक ये बात जरूर कहेगा कि यदि आप इस धरती पे आए हैं, अगर आपने कुछ अच्छा नहीं किया, खाली अपने लिए किया, दूसरों का ही खून चूसते रहे, किसी को खून दिया, तो ये सोच बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आपको मदद करनी चाहिए। क्योंकि थैलीसीमिया जो पीड़ित होते हैं ना, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, आप देखा होगा छोटे छोटे बच्चे, मैंने देखे हैं, छोटे छोटे बच्चे अस्पताल में भर्ती है, उनको ब्लड चढ़ रहा है। तो एक बार मैं आ, मेडिकल कॉलेज में गया था, एक हमारे दोस्त से उनकी बच्ची को जब पता लगा कि वो छोटी सी आठ साल की बच्ची है और वो थैलीसीमिया से पीड़ित है, तो मैंने उनसे पूछा कि दोस्त से कि आप ये आपकी बेटी को क्या हुआ, तो उन्होंने बताया कि थैलीसीमिया से पीड़ित है और हर महीने चावला जी इसको ब्लड लाना पड़ता है। तो मैं कहा किस तरह से आप अरेंज करते हो? कहते शुरू शुरू में जब मेरी बेटी को जब थैलीसीमिया हुआ तो मैंने जेब से पैसे, क्योंकि वो एक सरकारी आ, सरकारी कर्मचारी थे, कहता उस समय मेरे पास तनख्वाह आती थी, लेकिन अब मैं रिटायर हो गया हूँ। पहले शुरू शुरू में अपनी जेब से भरता, लेकिन जब मुझे ये पता लगा कि करनाल के अंदर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ऐसे थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए रक्तदान शिविर करते हैं और सरकारी बैंकों में रक्त देते हैं। तो कहता है मैंने उन युवाओं की टीम से, शायद वो पंकज गाबा जैसे ही कोई टीम होगी, ये आज की बात नहीं है, करीब इस बात को आठ दस साल हो गए हैं, तो वो फिर उन्हें वो बिना पैसों के वो ब्लड उन्हें उन्हें मिलता मिलता था उसकी बच्ची के लिए। लेकिन बड़े दुख के कहना पड़ा कि कुछ साल बाद उनकी एक बेटी की जो जो थैलीसीमिया से पीड़ित थी उनकी डेथ हो चुकी डेथ हो चुकी थी। तो इस तरह के जो थैलीसीमिया पीड़ित है ना, तो इनका तो एक बहुत बड़ा इलाज, सबसे जो जिसको कॉस्टली इलाज बोलते हैं, वो था कि बोन मेरो ट्रांसप्लांट, यानी कि आपके ही परिवार के अंदर अगर मेरा भी पॉजिटिव है, मेरे बच्चे का भी पॉजिटिव है, तो उसका या उसका भाई हो कोई या उसकी कोई बहन हो, उसका पीछे से एक बोन मैरो निकाल लिया जाए उसकी रीढ़ की हड्डी से, और फिर जिसको थैलीसीमिया पीड़ित है अगर वो मैच हो जाए, बड़ा रिस्की ऑपरेशन होता है। एक ऐसे ही ऑपरेशन मैंने देखा हुआ है और उसमें वो आज बच्चा जिंदा है। एक भाई ने अपनी भाई को बोन मैरो दो के और उसको जिंदगी दी हुई है। मैं उन दोनों बच्चों से मिला हूँ, उनसे मेरी thanks hello hi होती है। बड़ा खुश खुश लगता है मेरे को, अच्छा लगता है कि खुश होता हूँ मैं कि देखिए एक भाई ने अपने भाई के लिए बोन मैरो दिया, लेकिन इसका खर्चा इतना होता है कि आप बिना सरकारी मदद के आप किसी तरह वहन नहीं कर सकते, खासतौर पर मिडिल क्लास के लोग, क्योंकि इस पर खर्च मेरे ख्याल शायद तीस से चालीस लाख का खर्चा शायद इससे बढ़ भी सकता है। और इसके लिए इतनी सावधानियां करनी पड़ती हैं एक दो साल के लिए, माता पिता किस तरह करते होंगे, बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर हम इतना ही कर दें कि जो थैलीसीमिया से पीड़ित बच्चा है या कोई बड़ा है, अगर हम उसके लिए हर तीन महीने के बाद रक्तदान कर दें तो बहुत बड़ी बात है। हम यहाँ रुकेंगे इस छोटे से ब्रेक के लिए, और ब्रेक के बाद आ, हमारे स्टूडियो में जो लोग पीयूष शर्मा जी बैठे हैं, पंकज गाबा के एक साथी हैं सोनू शर्मा से, उनसे जरूर पूछेंगे कि उन्होंने कितनी बार आ, ब्लड दिया है और क्या वो आगे इसको आ, जो महाअभियान है जो रक्तदान का, इसे जारी रखेंगे या कैसे रखेंगे और कितने युवकों को साथ जोड़ेंगे। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जाइएगा कहीं नहीं। थैलीसीमिया पीड़ित के बच्चों के लिए इस रक्तदान अभियान महाकल्याण यानी कि सबसे बड़ा दान रक्तदान पर चर्चा जारी रखेंगे।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti.
Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana.
नमस्कार, फिर से स्वागत है Samachar Express के इस एपिसोड के अंदर। रक्तदान महादान, सबसे बड़ा दान रक्तदान। पंकज गाबा जी आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। पंकज गाबा जी से पूछेंगे कि रक्तदान के अलावा इन्होंने बताया कि 250 मेडिकल कैंप लगाए हैं। इसके अलावा पूछेंगे कि कोरोना काल के अंदर वह कोरोना पीड़ित, कोरोना से संबंधित किस चीज़ की लोगों की और मदद कर रहे हैं। तो धीरज अपना सोनू शर्मा जी आप हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, आपका स्वागत है Samachar Express में। सोनू जी, सबसे पहले पूछूंगा आप कहाँ रहते हैं?
मैं सर हांसी रोड से हूँ, करनाल से बिलोंग करता हूँ।
थोड़ा सा जोर से बोलिए।
हाँ जी, हाँ जी।
जी, हांसी रोड करनाल से।
हाँ जी, हाँ जी।
जी, तो क्या करते हैं आप?
सर मेरा एडवर्टाइजमेंट का काम है।
अच्छा, तो आ, कितनी बार रक्तदान कर चुके हैं?
हाँ जी। मैं बारह बार रक्तदान कर चुका हूँ। हाँ जी।
अच्छा, तो कैसे मन में आया?
बड़े भाई साहब पंकज गाबा जी की प्रेरणा से इनके साथ मिलकर चले हम
हम्म इन्होंने बुलाया आपको?
लॉकडाउन के दौरान।
अच्छा, लॉकडाउन।
हाँ, दोस्त ही हमारा एक, हम इकट्ठे रहते हैं।
हाँ जी।
अच्छा।
लॉकडाउन के दौरान पंकज गाबा जी का
तो फिर मैंने जब एक बार इसको सोनू को कहा, मैं कहा भी मेरे साथ रहना है,
हाँ जी,
हम्म
तो इसने हाँ बिल्कुल, हाँ फर्स्ट डे से मेरे साथ है।
साथ मिलकर इकट्ठे चले जी। पहले कैंप से ही जी।
तो पहले आपने पहले भी दिए होंगे ना?
पहले दिया हुआ जी मैंने।
अच्छा, तो आपको डर नहीं लगा कोरोना से अस्पताल में घुसते हुए?
बिल्कुल नहीं जी, बिल्कुल नहीं जी,
आपको लगा नहीं अस्पताल में कोरोना के मरीज आते हैं और आपको कोई कोरोना का वायरस न चिपट जाए ऐसा?
नहीं जी, नहीं, कुछ नहीं, बिल्कुल नहीं जी।
लेकिन आपने सोचा भी थैलीसीमिया पीड़ित बच्चों की मदद करनी है।
बस उनके लिए सोच के चले थे जो करना था जी।
कोई ऐसा कोई इंसिडेंट भी घटनाक्रम कोई आपके सामने आया, कोई मरीज थैलीसीमिया का पीड़ित या आपने देखा हो?
बच्चे देखे थे जी वहाँ सिविल हॉस्पिटल में जी।
देखे थे आपने?
बिल्कुल जी,
तो क्या उनको ब्लड चल रहा था?
बिल्कुल जी, चल रहा था उनका।
कितने कितने साल के बच्चे थे?
बच्चे थे जो ग्यारह ग्यारह बारह बारह साल के, नौ नौ साल
अच्छा।
एक बल्कि इन इन्हीं की एक मैं बताता हूँ जिसकी डेथ हुई, वो
के, दस दस साल। हाँ हाँ गुड़िया
हम्म
इनकी नोन ही थी, इनके पहले पुराने पड़ोसी थे।
हम्म
तो एक दिन वैसे ही वो आ, हम चल रहा था कैंप, तो वो आंटी आई मेरे पास, उसकी शायद दादी थी वो, तो छोटी सी गुड़िया थी, आ, वो ना
हम्म हम्म
ग्यारह बारह,
उसके साथ ही वो चॉकलेट उसको खिला रही थी, उसकी जो दादी थी, और हाथ में टॉफ़ी लिया हुआ था।
हम्म हम्म हम्म
तो मेरे को आए वो कहते भी अब भी सोनू था यहाँ, सोनू सोनू को देखा है।
हम्म हम्म
तो मैं कहा हाँ, मैं कहा सोनू अंदर है। फिर मैंने सोनू को बुलाया, मैं कहा सोनू आप आपसे मिलने आए। फिर मैंने उन, वो देखा उसके हाथ में कैनुला था।
हम्म हम्म
तो पाँच दिन बाद पता चला वो छोटी सी जो गुड़िया जिसको मैंने खुद देखा है अपने सामने, तो उसको डॉक्टर साहब ने वहाँ रेफर किया था
हम्म
चंडीगढ़ पीजीआई
चंडीगढ़ पीजीआई।
हम्म
तो पाँच दिन बाद पता चला वो उसकी डेथ हो गई। और उस टाइम देखने से पता नहीं, ऐसा भी नहीं लग रहा था भी यार इसको इतनी दिक्कत है और ऐसे,
डेथ हो गई कि गंभीर है।
बिल्कुल जी।
हाँ गंभीर है।
हम्म थैलीसीमिया में ऐसी पता नहीं लगता एकदम से, क्योंकि ये गंभीर बीमारी है, इसमें पता नहीं लगता।
हाँ।
लेकिन अगर समय पर ब्लड चलता रहे तो उम्र जो है ना बच्चे की या जिसको भी को गंभीर हो पेशेंट हो उसकी उम्र थोड़ी बढ़ जाती है।
हम्म
लेकिन इसको अभी फिलहाल कोई परमानेंट इलाज नहीं है। तो सोनू जी, आपने बहुत अच्छा काम किया। आ, Samachar Express की आ, आ, हमारी तो दुआ है आप इस रक्तदान महाकल्याण को आप लगातार बढ़ाते रहिए। इसके अलावा आप और भी युवाओं को जोड़ो, उनको बताइए कि रक्तदान करने से आ, कोई शरीर पर कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि एक ऐसा एक ये दान है कि अगर आप भी सुन रहे हैं, जो जो लोग सुन रहे हैं, तो रक्तदान हमेशा आपको तीन महीने के बाद करना चाहिए। क्या पता रक्त की एक एक बूंद जो है कीमती होती है, क्या पता आपका दिया हुआ रक्त किसकी जान बचा ले और इसे किसी मरीज को लंबा जीवन दे दे। अच्छा गाबा साहब, जैसे आपने बताया कि 900 लोगों को, 900 युवाओं को आपने जोड़ा। अब आप भी जानते हैं कि एक जैसे अगर सोनू जी ने दिया है तो इन्हें तीन महीने कम से कम इंतजार करना पड़ेगा।
हम्म
तो आपने बताया कि कोरोना काल के अंदर आप 30 ब्लड कैंप लगा चुके हो, यानी कि आपने 900 यूनिट से अधिक आपने रक्त इकट्ठा करके आपने बैंक, सरकारी बैंकों में दे चुके हो।
दे चुके हैं।
तो ये जो आप युवाओं की टीम को आप और जोड़ रहे हो या अब क्योंकि आप लगातार चलाना चाहते हो तो आपको जोड़ने पड़ेंगे ना।
मैं वही मैं वही आपको बताता हूँ। अब जैसे हमारे तीन मंथ पूरे हो चुके हैं।
हम्म।
जब फ़र्स्ट कैंप लगाया था वो सताईस अप्रैल को था तो सताईस जुलाई को हमारा कैंप तीन महीने वो जो पहला लगाया था वो तीन महीने उसके पूरे हो चुके हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमारे कई कैंप्स ऐसे भी थे जो रेगुलर चले आठ आठ दिन लगातार सोम मंगल बुधवार वीरवार ऐसे ऐसे लगातार भी हमने चलाए क्योंकि हमने सोशल डिस्टेंस का भी ध्यान रखना होता था।
हम्म। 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 होता है।
फिर उनको हमने डिवाइड कर देते थे जैसे सौ आज लड़के इकट्ठे हुए तो सौ में से हम बीस पच्चीस बीस पच्चीस पर डे ऐसे कर रहे थे।
हम्म हम्म।
तो वो अब अब हम एक्चुअली हमने जो अब नया एक अभियान चला चला हुआ है हमारा एन नाइन्टी फाइव मास्क दे रहे हैं तो उसमें अभी थोड़ा टाइम नहीं निकाल पा रहे अदरवाइज़ अब क्योंकि अब लोगों में जागरूकता भी आ गई है और कैंप्स मैं देख रहा हूँ कई ब्लड कैंप्स लग रहे हैं शहर में भी इधर उधर सभी जगह ब्लड कैंप लग रहे हैं तो अभी खून की कमी नहीं है ब्लड बैंक्स में है मात्रा में है।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैंने सोचा भी तब तक हम ये वाला अभियान कंप्लीट करते हैं उसके बाद अब हाँ जी।
क्या अब मास्क वितरित कर रहे हैं आप? कहाँ कहाँ?
चावला जी इससे ड्यूरिंग लॉकडाउन ही हमने मार्च में शुरू हुए चाहे वो राशन वितरित करने की बात हो ज़रूरतमंदों को हमने राशन भी पहुंचाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद हमने जो एक होलसेल केमिस्ट एसोसिएशन है उसमें राजीव मल्होत्रा जी हैं और उनके साथ हमने बैठकर एक डिस्कस किया भी ये जो दिन रात सफ़ाई कर्मचारी हैं हमारे इस कोरोना महामारी में पुलिस कर्मचारी जो इस महामारी में दिन रात ड्यूटी दे रहे थे और अपनी जान को जोखिम में डालकर तो इनके लिए भी हमें कुछ ना कुछ सोचना चाहिए करना चाहिए।
हम्म। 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 करना चाहिए। हम्म।
तो उन उसके लिए हमने उनके साथ मिलकर जितने भी सफ़ाई कर्मचारी थे अराउंड चौदह सौ सफ़ाई कर्मचारी हैं करनाल में सभी के लिए हमने उनके हाथों के जैसे हाथों में क्योंकि वो जो मास्क हमने जैसे डाले हुए हैं वो हम ऐसे फेंक देते थे डस्टबिन में।
हम्म। हम्म।
तो अगर सपोज़ करो अगर उसमें मास्क में ही कोई ऐसा वायरस हो तो ये अप, ये अपने हाथों से उठाते थे उसको।
वायरस हो कोरोना। हम्म।
तो हमने वो सोचा इनके हाथों में ग्लव्स होने चाहिए
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात सोची आपने।
और प्लस इन मास्क होना चाहिए।
हम्म हम्म।
और थर्ड बात इनकी इम्यूनिटी स्ट्रोंग करने के लिए क्योंकि दोपहर में भी दिन में भी इन्होंने काम करना है इतनी गर्मी में भी तो उसके लिए एक एनर्जी ड्रिंक विटामिन सी वो दिया गया।
हम्म। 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 हम्म।
मल्टीविटामिन कैप्सूल दिए गए पूरा एक महीने के भी ताकि उनको भी ताकत मिलती रहे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे ही पुलिस कर्मचारियों के लिए भी हमने किया।
हम्म। हम्म।
तो हमें उस अभियान में ब्लड कैंप भी हमारे चल रहे थे और ये अभियान भी साथ साथ चल रहे थे हमारे।
हम्म। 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 हम्म।
तो पूरा एक महीना वो वाला अभियान चला हमारा।
हम्म।
तो उसके बाद जितने भी हॉस्पिटल्स में, उसके बाद मेरे साथ सुमित गर्ग जी हैं लग्जरी राइड में, इस अभियान में जो हमने एक नया अभियान अब शुरू किया, मास्क वाला एन नाइन्टी फाइव मास्क है, उसमें मेरे साथ हैं सहयोग कर रहे हैं सुमित गर्ग हैं अपना लग्जरी राइड शोरूम है उनका, और डॉक्टर अश्विनी हैं, अश्विनी कुमार न्यूरो सर्जन विर्क हॉस्पिटल से।
मास्क वाला। हम्म। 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 हम्म।
हम तीनों मिलकर एक छोटा सा प्रयास, छोटा सा ही प्रयास है भी जितने भी ग्राउंड लेवल पर, जमीनी स्तर पर हॉस्पिटल्स में काम कर रहे हैं तो एन नाइन्टी फाइव मास्क उनके लिए बहुत ज़रूरी है, एसेंशियल है उनके लिए, होने भी चाहिए।
हम्म। काम करने वाले ठीक है। हम्म। हम्म। मास्क के साथ, मास्क के अलावा भी कुछ हो रहा है?
मास्क के अलावा हमारे साथ सहयोग कर रहे हैं सुधीर जी हैं सत्या फार्मा से, उन्होंने तुलसी ड्रॉप्स, हैंड सैनिटाइजर वगैरह वो भी प्रोवाइड करवा रहे हैं हमें मास्क के साथ साथ।
हम्म। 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 मास्क के साथ साथ। ठीक है।
ये अभियान भी हमें सात दिन हमने लगातार चलाया पिछले हफ्ते ही, क्यों फिर पीछे दो तीन छुट्टियाँ आ गई, रखड़ी आ गई, तो कल से कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज में हम सभी सफाई कर्मचारियों को दे चुके हैं और एक नहीं तीन तीन मास्क दे रहे हैं, सो that वो बदल बदल कर उस मास्क को यूज़ करे, जो कि सरकार की गाइडलाइंस हैं उस हिसाब से।
हम्म। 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 हम्म।
और ये एन नाइन्टी फाइव मास्क वो वाले हैं जो गवर्नमेंट से अप्रूव्ड है, ये बिना फिल्टर वाले हैं जो गवर्नमेंट ने बैन किए वो वाले नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये वाला हम पूरा पाँच सौ छः सौ का स्टाफ था ग्राउंड लेवल पे जो कर रहे हैं, वार्ड वाइज
गाबा जी, जुग जैसे झुग्गी झोपड़ी हैं या गरीब लोग हैं जो तबके के, जिनके पास वो क्या कहते हैं, वो परना सिर्फ मैला कुचैला परना होता है, अभी परना दस दस बीस बीस दिन चलता है, उन उनके बीच में थोड़ा बांटिए ना गाबा जी।
उनके लिए भी हम प्रयास कर रहे हैं।
हम्म।
एक आ, मैंने आपको पहले बताया था, हमने जो मेडिकल कैंप्स लगाए थे वो सारे स्लम एरिया में लगाए जहाँ नहीं ज़रूरत, जहाँ पर ज़रूरत थी उनको वाकई ही।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसी दौरान मैंने एक बार मेडिकल कैंप लगाया हमने बच्चों के लिए, सेक्टर बत्तीस में है जो नर्सी विलेज के पास है।
हम्म।
तो वहाँ हमने देखा जब कैंप लगाया था उन बच्चों के पैरों में चप्पलें नहीं थी।
हम्म। अच्छा।
तो उसी टाइम हमारे देखा भी नहीं है चप्पलें इनके पैरों में, तो हमने स्पेशल अरेंज करवाई, दिल्ली से मंगवाई, और जितने बच्चे थे वहाँ, दो तीन बस्तियाँ हैं वहाँ, सभी को हमने चप्पलें प्रोवाइड कराई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसा ही है अभी इस अभियान के साथ, क्योंकि इनको एन नाइन्टी फाइव मास्क की इनको बड़ी ज़रूरत थी, चाहे वो सिक्योरिटी गार्ड हैं, चाहे सफाई कर्मचारी हैं, चाहे वार्ड बॉयज़ हैं, तो ये मास्क काफ़ी कॉस्टली आता है, तो वो नहीं परचेज कर पाते जो एस कर्मचारी होते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो हमने कल्पना चावला हम कवर कर चुके हैं, सात दिन का अभियान हमने कल्पना चावला लगाया।
हम्म। हम्म।
अब उसके बाद हम कल से सिविल हॉस्पिटल शुरू कर रहे हैं। सिविल हॉस्पिटल में, हाँ जी, सरकारी अस्पताल में चार सौ के लगभग कर्मचारी हैं, तो बारह सौ मास्क वहाँ, तो टोटल हमने पाँच हज़ार मास्क हमने मंगवाए।
सरकारी अस्पताल। हम्म। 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 गाबा जी, नेक्स्ट ब्लड कैंप कब कब है आपका?
नेक्स्ट ब्लड कैंप बस इस चार पाँच दिन तो इसी में लगेंगे हमें मास्क वाले वितरित करने में।
हम्म। हम्म।
तो पंद्रह अगस्त का एक मैंने अच्छा प्लान किया हुआ है, पंद्रह अगस्त आज़ादी वाले दिन हम इसको, हाँ जी, ये सिविल हॉस्पिटल में।
हम्म। अच्छी सोच है। कहाँ पे लगा रहे हैं? तो आप जो युवा घर बैठे हैं इस समय, क्योंकि बड़ी संख्या में युवा करनाल आते हैं, कॉलेज में, स्कूलों में पढ़ते हैं, ग्रामीण तबकों से आते हैं, उन्हें भी गाबा जी आपको जोड़ना चाहिए साथ, क्योंकि युवा एक ताकत होती है।
बिल्कुल।
हम तो पहले से ही गाबा जी आ, कहते थे आपको, और वैसे खबरों में भी बताया और लिखा भी है कई बार कि जो रक्त जो है सड़क पे बह जाता है वो उससे हमारे देश का बहुत बड़ा नुकसान होता है। ये युवाओं का जो रक्त सड़क पर नहीं बहना चाहिए, ये किसी के काम आना चाहिए। इस तरह की सोच हम भी रखते हैं और इस तरह की सोच यदि हर युवा की हो जाए तो बहुत अच्छी बात है कि शायद थैलीसीमिया से पीड़ित कोई भी शायद बच्चे को ब्लड का अभाव ना हो और वो एक बड़ा जीवन जी जाए, लंबी उसकी उम्र हो जाए, क्योंकि हर माँ बाप यही चाहता है कि उसका बच्चा उसकी नज़रों से दूर ना हो, चाहे वो किसी भी गंभीर बीमारी से पीड़ित हो। लेकिन कोई भी माँ बाप ये नहीं चाहता और कोई भी माँ बाप यह देखना हुआ भी नहीं चाहता कि उसकी आंखों के सामने उसकी ही आंखों का तारा मौत की गोद में समा जाए। तो गाबा जी, आपने बहुत अच्छा प्रयास किया। अब एक संदेश आप युवाओं को क्या देंगे जिन्होंने कभी रक्तदान किया ही नहीं?
मैं यही अपील करना चाहूँगा सभी अपने युवा साथी से भी रक्तदान करके देखे, बड़ा अच्छा लगता है और आपका दिया हुआ रक्त भी किसी के लिए भी वरदान साबित हो सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं यही चाहूँगा एक बार रक्तदान जरूर अवश्य करिए, आपको वाकई ही अच्छा महसूस होगा।
हम्म। हम्म। धीरज जी, आप क्या संदेश देंगे? आप भी युवा हैं, आपके इंद्री में काफी सारे युवा हैं।
<clears throat> मैं तो ये मैं तो ये कहना चाहूँगा कि जितना भी हो सकता है युवाओं के साथ साथ जो यहाँ की माताएं बहनें हैं उनको भी जितना हो सके ब्लड डोनेट जरूर करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनकी हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है। इससे आपके जो भी अंदर कोई बीमारी है आपके या कुछ इन्फेक्शन है वो भी बाहर निकल जाता है ब्लड डोनेट करने से।
हम्म। जी। हम्म।
तो मैं चाहूँगा भी सभी आगे बढ़कर ब्लड डोनेट करें।
हम्म। पीयूष जी, आपसे कोई सवाल नहीं पूछा, एक सवाल आपने, आपकी इच्छा भी होती होगी रक्तदान की।
जी जी। सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहूँगा कि हमें Samachar Express ने यहाँ पर बुलाया, हमें बहुत अच्छा लगा।
हम्म।
ठीक है, तो मैं सभी से ये अपील करूँगा कि आज के युवा से यही कहना चाहूँगा कि हर युवा को नशे से हटकर एक खून देना चाहिए ताकि आपका खून दिया किसी के काम आ सके।
हम्म। हम्म। पीयूष जी ने भी बहुत अच्छी बात की, युवाओं को नशे से दूर रहना चाहिए, क्योंकि जो युवा नशा करते हैं उनका तो ब्लड फिर किसी काम का नहीं है। आ, अगर वो ब्लड रक्तदान करना भी चाहेंगे तो हो सकता है कि उनका ब्लड ही ना लिया जाए। तो युवाओं से बड़ी अपील है Samachar Express की कि नशों से दूर रहें, क्योंकि आजकल के जो युवा है नशे की गर्द में डूबता जा रहा है और जो देश के भविष्य के लिए अच्छा नहीं है। तो सोनू जी, आप क्या कहेंगे, युवाओं से क्या अपील करेंगे आप?
मैं युवाओं से यही अपील करना चाहता हूँ कि हर तीन हर तीन महीने बाद युवाओं को ब्लड डोनेट करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत अच्छा लगता है ब्लड डोनेट करने से।
हम्म।
तो देखिए, Samachar Express की ये पहल है कि अगर आप भी कोई अच्छा कार्यक्रम कर रहे हैं तो Samachar Express का यह मंच आपके लिए तैयार है। अगर कोई आपका समाज में कोई अच्छा संदेश जाता है तो हम आपसे बातचीत जरूर शेयर करेंगे। और जो आप अच्छा कार्यक्रम आप करते हैं समाज सेवा का, जिससे दूसरों को उदाहरण एक उदाहरण मिलता है, एक एग्जाम्पल सामने आता है और एक मिसाल पेश आती है, वो भी आपकी बात Samachar Express ऐसे लोगों तक पहुंचाएगा ताकि आपका हौसला तो बढ़े ही बढ़े, साथ में दूसरों को नसीहत भी मिले, एक प्रेरणा मिले, जिससे देश का युवा और आप जैसे लोग आगे आकर थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए रक्तदान कर सकें। कई बार ऐसा होता है कि खाली थैलीसीमिया पीड़ितों के लिए ही रक्तदान, रक्त काम नहीं आता। कई बार आपने देखा होगा सड़क हादसे होते हैं बड़े गंभीर, और जब सड़क हादसे होते हैं तो गंभीर चोटें भी लगती हैं, काफी रक्त आपने देखा होगा सड़कों पर बह जाता है, सड़कें खून से लाल हो जाती हैं। तब उस समय उनको कौन बचाता है? उन, उनको जो है बचाता है आपका डोनेट किया हुआ रक्त। क्या पता आपका दान किया हुआ रक्त किसके कब काम आ जाए और किसे जीवन दान दे दे। सबसे बड़ा इसे ही महादान कहा गया है, क्योंकि आज ऐसा वक्त आ गया जब आदमी एक खाना खा रहा हो और सामने से कोई भूखा जा रहा हो तो कोई एक रोटी नहीं पूछता कि आप मेरे हिस्से की एक रोटी खा लीजिए। लेकिन आप अपने शरीर में पैदा होने वाले, इनकी आपके शरीर में जो रक्त आपकी खुराक से जो आप पैदा कर रहे हैं, जिससे रेड सेल्स कहा जाता है, जो काम के होते हैं, उसे आप किसी दूसरों का जीवन बचाने के लिए आप दान कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से इससे बड़ा तो कोई दान है ही नहीं। तो आप भी जुड़िए ऐसे युवाओं से। आप देखिए कि कोरोना काल के अंदर जब आप और हम घरों के अंदर दुबके हुए थे, डरे हुए थे, तब इन युवाओं की टीम ने देखो कितना बड़ा हौसला दिखाया, एक बहुत बड़ा जज्बा है, मैं इन्हें सैल्यूट करता हूं। और ऐसे इनके पंकज गाबा जी के उन 900 युवाओं को जो लोग इनसे जुड़े हुए हैं, Samachar Express उन्हें सैल्यूट करता है। और हम चाहते हैं कि पंकज गाबा जी जो आपकी टीम में जो काम कर चुके हैं और आपकी टीम में जो 20 से 30 बार से अधिक बार रक्त दे चुके हैं, उन्हें आप हमारे स्टूडियो में लाइए। हम उनसे जानना चाहेंगे कि आखिर उन्हें ये प्रेरणा मिली कैसे, क्योंकि जब वो अपनी प्रेरणा हमें और आपके साथ शेयर करेंगे तो दूसरों को भी गाबा साहब प्रेरणा नजर आएगी और हो सकता है कि आपकी प्रेरणा किसी का जीवन बचा दे और किसी को ऐसे रास्ते पर लाकर खड़ा कर दे कि नहीं, आज मैंने भी रक्तदान करना है। और मजा तो तब आता है जब एक युवा जब तीन महीने के बाद खुद सोचे कि नहीं, अब मुझे तीन महीने हो गए हैं और मुझे रक्तदान करना है। यदि ऐसी सोच हम सब में, हमारे युवाओं में, हमारी मातृशक्ति में, हमारी युवतियों में, बहनों में अगर वो आ जाए तो मेरे हिसाब से हमारे देश में रक्त की कोई कमी नहीं होगी। और गाबा साहब, Samachar Express आपको सैल्यूट तो करते ही है, साथ में हम ये भी चाहते हैं कि जो काम आप कर रहे हैं वो आप दूसरों के लिए एक प्रेरणा स्रोत हैं। आप अपने साथ युवाओं की टीम और जोड़िए। बहुत अच्छा काम किया आपने कोरोना काल के अंदर कि रक्तदान के साथ साथ जैसे आपने बताया कि हम मास्क, एक तुलसी का, तुलसी के ड्रॉप्स और वो सफाई कर्मचारियों के लिए वो ग्लव्स वगैरह, देखिए उनकी तकलीफ क्योंकि वो हाथ से उठाते हैं, इन्होंने सोचा वो ग्लव्स हाथ में दिया ताकि ऐसा ना हो कि हमारे द्वारा फेंका गया मास्क जो खराब हो गया है वो उसको छूते ही क्या पता उन्हें कोरोना ना हो जाए। ये बहुत अच्छी सोच की। हम उम्मीद करते हैं कि आप इस अभियान को जारी रखेंगे और युवाओं को आप साथ जोड़ के करनाल का, हरियाणा का और देश का नाम अच्छा रोशन करेंगे। हमारी इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज आपने इतना समय निकाला हमारे साथ बातचीत करने के लिए, आपने दूसरों को प्रेरणा दी, इसके लिए Samachar Express आपका बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता है। और ये कार्यक्रम इसी तरह जारी करेंगे। यदि आप भी अपनी कोई समाज सेवा अच्छा काम कर रहे हैं तो आप हमें संपर्क कीजिए। Samachar Express आपको अच्छा मंच देगा, आपकी बात लोगों तक पहुंचाएगा। तो आज के आज केवल इतना ही, अगले मुद्दे पर फिर हम आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, इजाजत, धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।